वाइस आई होप आप सब बच्चे होंगे आज 4 फेबरी है आज का मैं आपको दा हिंदु का एडिटोरियल पढ़ाऊंगा एक एक लाइन को हिंदी में एक्सप्लेंड करूंगा आप कोई सब एक्जाम दे रहे हो यसे यूपी एसी सी एक्जाम जिसमें आपको आंसर राइट सारे बच्चों को डिफिकल्टी होता है दा हिंदु एडिटोरियल समझने में क्योंकि दा हिंदु टफ वर्ड यूज करता है और 3-4 गंटे बच्चे टाइम वेस्ट कर देते हैं इसको समझने में ठीक है मेरा परपस ही है कि मैं आपको समझाओंगा हिंदी में उसके बाद आप इसको खुद जाके रीड करो तभी आपको समझ में आएगा और एक नोटबुक लेके रखना मैं आपको डिफिकल्ट वर्ड मिनिंग बताऊंगा आप नोट करते जाना ओके अब हम लोग स्टार्ट करते हैं और प्लीस यार जो भी देखेगा पूरा वीडियो मतलब ल कोडिफिकेशन मिल जाए और प्लीस कमेंट में अपनी सजेशन्स लिखते ना जैसे आपको मतलब क्या इंप्रूमेंट चाहिए या क्या इंप्रूमेंट हुई है ओके अभी हम लोग प्टार्ट करते हैं कि हैडिंग क्या है चार्ट शीट स्क्रूटीनी इस नाट एक केस प्राइंग आइस ठीक है इस एडिंग का क्या मतलब है चार्ट शीट आपको सबको पता होगा जब किसी के पास किसी के मतलब खिलाफ कोई FIR होता है ठीक है first investigation report तो जो पुलीस होती है उसको सो दिन के अंदर चार्ट शीट जमा करनी होती है मतलब जितने भी उस पे आरोप ल प्राइंग आइस मतलब क्या होता है प्राइंग का मतलब होता है तांग जांग करना मतलब investigation करना या मतलब किसी और के मतलब किसी और की चीज को समझने की कोशिश करना मतलब किसी के मामले में थोड़ा interfere करने की कोशिश करना तो उसको बोलते हैं प्राइंग और प्राइंग चीजों के बारे में जानना चाहते हैं, उनको बोलते हैं Prying Eyes, तो heading का मतलब ही है कि Char Sheets Scrutiny is not a case of Prying Eyes मतलब जो Char Sheets की जो जांच होती है, वो Prying Eyes, मतलब वो सब के लिए नहीं है Is not a case of Prying Eyes, मतलब वो सब के लिए नहीं है है उन लोगों के लीए नहीं है कि जो चाहते है कि किसी के ऊपर मतलब कोई चार्षीट बनी है वो purchases ठीक है सुप्रीम कोड बोल रहा कि यह सब के लिए जिसन अब है इंदर में क्या है वो हम एक एक लाइने के तो आपको हैडिंग समझ में आगे ना, चार्ज की स्क्रूटिनी इस नाट एकेज आप प्राइंग आइस, मतलब जो चार्ज इट है, इन्वेस्टिगेशन होती है, वो उन लोगों के लिए नहीं है, जो मतलब दूसरों की प्राइवेट लाइस में गुसना जाते हैं, उनकी मतलब इंटरफेयर यहां, उनको देखना चाहते हैं कि क्या चल रहा है, अभी हम लोग समझते हैं, तो जो हमारा हाई कोट है ना, वो मतलब जो ट्रांस्पेरेंसी क्या होती है, मतलब किसी चीज़ को एकड़म क्लियर तरीके से दिखाना, जिसमें कोई गोटाला ना हो, तो मतलब सुप्रीम कोट एक जम लास्ट फ्रांटियर, मतलब लास्ट एकड़म टॉप पे पहुंच किया था, ट्रांस्पेरेंसी के, जब उसने इस बात का एगरी किया, कि जो हमारे सुप्रीम कोट के जो हेरिंग्स होती है ना, उनको हम लाइव टेलिकास्ट करेंगे, तो य मतलब उन लोगों ने इसका काफी स्वागत किया, जो एक्टिविस्ट है, मतलब जो काम करते हैं लोगों के लिए, और जो काफी शोर मचाते हैं, कि for openness in judicial proceedings, मतलब judicial proceeding है उसमें openness होनी चाहिए, तो उन लोगों ने इसका काफी welcome किया, उसके बाद, तो सुप्रीम कोट के जो चीफ जस्टिस हैं, उनकी अभी एक judgment आई थी, जिसमें उनोंने बोला था कि जो भी सुप्रीम कोट की judgment आईगी, मतलब decision आएगा, उनको चार languages में translate किया जाएगा, हिंदी, कुजराती, ओडिया और तामिल, काफी important है, नोट भी कर सकते हो, एक्जाम में किसी भी एक्जाम में आ सकता है, ये सुप्रीम कोट का वर्डिक था, ठीक है, ऐसा क्यों बोला उन्होंने, as the English language in its legal of tar is not comprehensive, मतलब जो English language है न, वो सब को समझ में नहीं आती है, comprehensive का मतलब होता है, सब को समझ में नहीं आती है, even 99% लोग तो अच्छी तरह से समझ ही नहीं पाते हैं, is another step towards making judicial process more accessible, तो ये मतलब जो सुप्रीम कोट का वर्डिक था, कि हम लोग जो भी judgment होगी, उसको चार languages में translate करेंगे, ये भी मतलब judicial process को more accessible, मतलब लोगों को समझने के लिए और आसान बनाता है, उसके बाद, against the backdrop, बैक्ट्राप क्या होता है, मतलब जब कोई एक process चल रही है और उसी समय कोई दूसरी process चल रही है, एक तरफ तो सुप्रीम कोट ने ये बोला कि हम लोग मतलब चार languages में judgment देंगे, और ये भी बोला कि हम लोग मतलब जो live telecast दिखाएंगे hearings का, लेकिन उसके opposite में सुप्रीम कोट ने साथ-साथ में क्या किया, इस सुप्रीम कोट परना चार शीट्स पर, उसको हम देखें तो वो एकदम retrograde है, अब retrograde का meaning लिखिए, retrograde का मतलब होता है making a situation boards, मतलब वो अच्छी नहीं है, मतलब वो situation को खराब करने वाली है, ठीक है, here the court ruled that a charge sheet filed against and accused in a criminal case is not a public document within the meaning of the right rule information act or the Indian evidence act, तो इस judgment में Supreme Court ने क्या बोला कि जो चार शीट फाइल है ना, मतलब किसी भी accused कि, accused किया होता है जिस पर आरोप लगाया है, किसी भी criminal case में, वो एक public document नहीं है, ठीक है, और वो right to information act है ना, जो 2005 के अंदर, जो मतलब public को अथिकार देता है कि आप कुछ भी जान सकते हो, वो उसके अंदर में नहीं आता है, और न तो जो ये demand थी ना, मतलब कुछ लोगों की, जो, की जो charge sheet होती है, उसको public website पर download देना चाहिए, ताकि जो public है, उसको वो देख सके, ठीक है, as it is filed in court was untenable, मतलब जो court में file होती है, charge sheet, तो वो क्या किया, untenable होगी, untenable का मतलब क्या होता है, untenable का meaning लिखिए, untenable का होता है, मतलब असमर्थ करना, मतलब, support नहीं किया, उसको Supreme Court ने, ठीक है, तो Supreme Court ने उस demand को खारिज कर दिया, the order was passed while disposing of a petition, while filed by a public interest leading at activist and journalist, तो ये order passed जो किया Supreme Court ने, ये मतलब किसके खिलाफ किया, मतलब एक जो disposing of का मतलब क्या होता है, खतम करना, मतलब एक petition file की थी, एक public activist ने, और जेनलि इस ने, उसको खतम कर दिया, और Supreme Court ने, ये order passed किया, कि हम लोग जो, हमारी chart sheet है, लोगों के किलाफ, उसको हम लोग publicly किसी website पे open नहीं कर सकते है, ठीक है, ये जो step लिया है na Supreme Court ने, इसको एकदम एक सैट्पर लिया है, इसको एकदम एक सैट्पर ने, इसको एकदम एक सैट् सैट्पैक का मतलब लिख लिजे, आगर आपको लिखना है, सैट्पैक का मतलब होता है, एक नाम काम ही अभी, for those pushing for grain transparency, उन लोगों के लिए, जो ये demand कर रहे थे कि, एकदम मतलब clear होना चाहिए, कोई भी घुटाला नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब एकदम transparency होनी चाहिए in the criminal justice administration, जो भी criminal justice के cases होते हैं उन में, as this has several implications as far as investigating officials and victim of the crime consort, क्योंकि जो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि इसके जो effect implications का मतलब होता है, effect investigation officials है, जो investigate करने किसी को से, उन पे भी पढ़ते हो, जो victim है, उस पे भी पढ़ते हो, इसलिए ये मतलब, इस step को इस तरीके से देखा जा रहा ह उसके बाद होता है, contradicting and earlier order, contradicting है मतलब या होता है, पहले कुछ order दिया था, अब उसके, मतलब, opposite में order दे दिया, on the face of it, the judgment seems to be contradiction and order passed by the court, where Youth War Association of India versus Union of India 2016, it directed that the first information FIR in any case should be on relevant investigating agencies website within 24 hours of registration, तो ये जो statement दी Supreme Court ने, कि हम लोग क्या करेंगे, जो charge sheet है, उसको official website पे नहीं डालेंगे, मतलब, लोगों के लिए open नहीं करेंगे, ये statement है, ये किसके opposite है, जो एक statement दी थी, Supreme Court ने, एक case हुआ था, Youth War Association of India versus Union of India, ये court cases आप answer writing में लिख सकते हो, ठीक है, इसको आप, मतलब, note भी कर सकते हो, site में, reference देके, तो इस case में Supreme Court ने क्य बोला था, जो FIR है न, जो first investigation report होती है, मतलब, जैसे ही कोई, किसी पे case करता है, तो पहले हो FIR करता है, police station में जाके, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, open कर देंगे, मतलब, कोई भी case होगा, चाहे वो, तो उसको हम जो investigation agency के एक website होती है, उसको उपन कर देंगे, without 24 hours, 24 गंटे के देंगे, this was for public personal, अचा, personal का मतलब क्या होता है, reading, मतलब, public के पढने के लिए हम लोग इसको website पे डाल देंगे, and appropriate action, appropriate action, appropriate action का होता है, मतलब, सही action, ठीक है, उसके बाद, what in the court's view now, the charge sheet that is final report specified by the code of criminal procedure 1973 is on a footing different from the FIR, and hence cannot be shared with anyone other than the accused and the victim, लेकिन अब Supreme Court ने क्या किया, अपना जो view है, उसको थोड़ा बदला, और अभी तो FIR के बारे में नहीं बोला, उसने, charge sheet के बारे मोला, जो final report होती है, जो 100 दिन के अंदर, जो investigate कर रही है, police, उसको जमा करनी होती है, court में, उसने बोला कि ये FIR से उसको different माना, और बोला कि इसको हम लोग share नहीं कर सकते हैं, क्योंकि with anyone, मतलब, जो accused person है, जिसके ओपर case हुआ है जिसके पस आरोप लगा है, जो फिर जो victim है, जिसके साथ कुछ गलत हुआ है, उसके इलावा हम किसी के साथ भी share नहीं कर सकते हैं, ऐसा मतलब हम लोग presume कर सकते हैं, presumably क्या होता है, मतलब मानना, क्योंकि जो charge sheet होती है, वो एक comprehensive account होता है, comprehensive क्या होता है, मतलब जो detail में account होता है, किसका, जो crime अभी question में है, कि मतलब ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ है, और उसमे, and had vital information, उसमें बहुत सारी information होती है, such a list of prosecution, prosecution क्या होता है, the process of officially charging somebody with crime and try to show he is guilty, मतलब prosecution होता है, मतलब किसी को guilty show करना और उसमें अरोप लगाना, तो उसमें काफे जादा information होती है, कि क्या-क्या अरोप लगाए है, और witness होते हैं, जो prosecution process के मतलब जो समर्थन करते हैं, उनके बार में information होती है, और जो documents होते हैं, investigating officers जो investigation कर रहे हैं, उनकी जो, उन्होंने, मतलब, conclusion दी होती है, कि इस case में ऐसा हुआ है, document in support of investigating officers, conclusions, ये सारी information होती है, इसलिए हम लोग मतलब चार शीट को ये ऐसा मान सकते हैं, ठीक है, उसके बाद, तो, such material would be become public knowledge during the trial, in the top court's view, any action to part with details contained in these documents, even before a trial begins, would be detrimental to the accused and the victim, उसके बाद, Supreme Court ने क्या बोला, कि, अगर कोई भी material हम लोग public कर देंगे, ठीक है, during a, मतलब, trial, जब भी किसी पर case चल रहा है, तो, any action to part with details contained in these documents, even before a trial begins, would be detrimental, तो, मतलब, जो हम लोग share कर देंगे, न, information public है, तो, जो भी document, मतलब, public को पता चलेंगे, वो, जो, मतलब, detrimental का meaning क्या होता है, detrimental का meaning क्या होता है, मतलब, हानिकारक, वो किसके लिए हानिकारक होगा, अगला हम लोग public के लिए share कर देंगे, जो accused है, ज इसके साथ कुछ गलत होगा, उसके लिए वो अच्छा नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि chart sheet के बाद trial शुरू होता है, उससे पहले ही, अगर हम लोग public अली बता देंगे, chart sheet दे देंगे, तो, वो गलत होगा, court ने ये बोला, court has observed that open publicity to what is contained in the final report is not within the scheme, contemplated by the code of criminal procedure, contemplated का मतलब होता design, तो, court ने क्या बोला, कि that open publicity to what is contained in the final report, मतलब, लोगों को दिखाना कि हमारी final report, जो, मतलब, क्या बोलते हैं, उसको chart sheet है, उसके बारे में publicity करना, लोगों को दिखाना, ऐसा कहीं भी code of criminal procedure की scheme में नहीं है, ऐसा कहीं भी design नहीं हो है, ठीक है, code of criminal procedure में ऐसा कहीं भी नहीं ब early days of the constitution, when confidential, confidentiality was the mantra in every aspect of judicial activity, मतलब, अभी हम लोग उस समय से काफी आगे निकल जाते हैं, निकल चुके हैं, जब when confidential, confidentially, मतलब, secretly, मतलब, secret document होता है, वो एक mantra होता था, judicial activity का, मतलब, वो, जा कोई भी document किसी को दिखाते नहीं थे, अपने पास रखते थे, ठीक है, courts then were a sacrosanct institution, अब sacrosanct institution क्या होता है, जो अपनी information किसी के साथ भी share नहीं करता है, ठीक है, where none of their actions was open to criticism, और any kind of scrutiny, उस time पे court, अगर कोई भी action लेता था, उसका कभी भी criticism नहीं होता था, और कोई भी शानबीन भी नहीं होती थी, अगर थोड़ा सा भी criticism होता था ना, उस time पे अगर court का, तो वो किस चीज को नहीं होता देता था, उसके खिलाफ contempt होता था, मतलब उसकी निंदा होती थी और उनको punishment में मिलती थी, जो ऐसा करते थे, अभी हम लोग इस time पे आगे हैं ना, कि judges का खुले दोर पे criticism होता है, आपने देखा भी होगा, ठीक है, मीडिया में, that are unconventional and not in line with popular expectations, जो काफी ज्यादा मतलब unconventional है, unconventional मतलब जो पहले होता था, हिस्टी में ऐसा होता था, अब कन्वेंशनल का मतलब होता है, जो पुराना और unconventional होता है, मतलब वो एकदम नया, नया तरीका है, and not in line with popular expectation, और मतलब expectation के खिलाफ है, ये ठीक है, जैसा हम लोग expect करते है, उसके खिलाफ है, we have even see a judge's personal life being subjected to public debate, हमने ये भी देखा कि इवन judges की जो personal life है, उसको भी public में debate में डाला जाता है, उस पे भी बात होती है, it is against this backdrop that the supreme court decision to keep charge sheet away from public knowledge could be disapproved by those who are consciously pushing to expand the frontiers of judicial eradicants, ठीक है, तो, अब मैं बताता हूँ आपको, इसके खिलाफ supreme court ने क्या किया, मतलब it is against this backdrop, मतलब इसके पीछे supreme court ने क्या किया, जो supreme court का decision था to keep charge sheet away from public knowledge, मतलब charge sheet है, जो उसको public knowledge से बाहर रखना, could be disapproved by those, उन लोगों ने उसको disapproved किया, जो constantly demand कर रहे थे, वो अर constantly pushing to expand the frontiers of judicial eradicants, eradicants है meaning लिख सकते हो, मतलब unwillingness to talk about something, मतलब किसी के बारे में बात नहीं करना चाते, ठीक है, जो क्या करना चाते थे, expand करना चाते थे, supreme court का, मतलब जो judicial system है, उसकी जो मतलब judicial eradicants है, मतलब वो चूप रहना, supreme court अपने जो चीजें है, वो अपने पास रखती है, लोगों को तो हर चीज पब्लिकली बताती नहीं है, तो उन लोगों ने इस बात को disapproved किया, मतलब नाकार कर दिया, जो चाते थे कि judicial, मतलब जो eradicants है, और open हो पब्लिक के लिए, eradicants का meaning आप लिख सकते हो, not talk about something, किसी बारे में बात नहीं करना चाता, उसके बात, जो इसने आर्टिकल लिखा है, उसने अपना view बताया, in my view, sharing a chart sheet with public on demand is very much in order, तो आप लोग अपना opinion बता, मतलब इससे बना सकते हो, ठीक है, लेकिन इस बंदने जिसने आर्टिकल लिखा है, मैं आपको बता देता हूँ, यह कौन है, यह former director of central view of investigation है, तो इसका opinion आप किसी भी answer writing में लिखोगे, मैं नहीं बोल रहा हूँ, अपिन क को दिखाना चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए, इसमें उन्होंने अपना opinion बताया, कि जो यह demand है ना कि मतलब public को दिखाना चाहिए, किसी का भी chart sheet, वो are very much in order, in order मतलब एकदम सही है वो बात, मतलब दिखाना चाहिए, while it not, need not necessarily be posted on the website of court concerned, ठीक है, लेकिन वो यह बोल रहा peruse its contents, अचा, peruse का meaning लिखे, peruse का मतलब होता है पढ़ना, तो जो public interest dictates a positive response, मतलब जो public का interest है ना, public का hit है जो, मतलब जो public hit है, वो हमें, वो एक positive response देता है, मतलब अच्छा response देता है, to a request to pursue its content, मतलब जो भी उसकी content है, मतलब information है, वो उसके खिलाफ नहीं है public, मतलब public चाहती हमें, लोगों को, या फिर अगर किसी के अपनी चारशीट है, तो वो यहीं चाहती है, public, public interest के लिए अच्छी है, positive response, it is true that vested interest in league, with the accused might engage in finding law force in the charge sheet with the view to undermining the prosecution case, undermining का पहले है, meaning weak, किसी चीज़ को weak करना, तो आगे ये बोलता है, it is true that vested interest in league, मतलब लोग अपने interest के लिए, या फ with the accused, जो accused person है, मतलब, जो मतलब कोई आरूपी है, तो मतलब कोई लोग उसका रिष्टदार हो गया, या कोई और लोग है उसके गाउं के, वो अपने interest के लिए, accused के साथ मिलकर, might engage in finding loopholes, मतलब वो ये, अभी कोई उनके गाउं के लोग होंगे, तो वो क्या करेंगे, loophole उनने की कोई शोशीच करेंगे, किसमें? चार्ट शीट में, with a view to undermining the prosecution case, तांकि वो उसको weak कर सकते हैं, जो की prosecution case है, मतलब, prosecution का मैंने आपको meaning बता दिया, जो भी हम किसी को guilty ठाराने के लिए, जो case करते हैं, उसको weak करने के लिए, लोग उसके साथ मिलके, चार्ट को weak लेकिन ये कोई reason नहीं है, कि मतलब, लोग loophole टूंटेंगे चारशीट में, तो आप चारशीट नहीं दिखाओगे, before the commandments of the trial, और आप लोग डिनाइल करोगे opportunity, कि लोग देख सकें कि quality of investigation, कि मतलब, जो investigation है, वो अच्छे से हुई भी आए और नहीं हुई है, ये कोई reason नहीं हाला कि इसके अलावा जो prospect है ना, prospect का मतलब, वोगत क्या होता है, आशा, hope, it is inside the prospect of clinical analysis by a rank outsider, मतलब, जो उमीद है कि जो मतलब, अगर outsider, मतलब, जो बाहर का आदमी रहेगा, उसके पास potential है, to enhance this soundness of investigation, जो investigation है, उसको और मजबूत करने की, उसको भी पता चलेगा, इस पर क्या चारशीट लगी हुई है, तो वो और strong को case, मतलब, investigation को और उससे strong हो सकती है, and prevent tendentious, अचा, tendentious का meaning लिखी है, controversial, controversial prosecution against innocent individual, अब किसी पर, मतलब, वो इस चीज़ को भी रोकेगा, अगर public को पता चल जाएगा, इस चारशीट में क्या लिखा हुआ है, अगर किसी के उपस tendent, मत जो कि मतलब किसी fact पर base नहीं है, ऐसे ही लगाया हुआ, इस चीज़ को भी रोकेगा, तांकि किसी innocent को सजा ना मिले, ठीक है, we know how some investigation are malicious and prejudiced due to extraneous concentration, हम ये भी जानते हैं कि, मतलब, हमें ये पता है कि, बहु सारी जो investigations है, वो malicious, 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 मतलब, जो evil, मतलब, खराब होती है, और जो पक्षपात करती है, ठीक है, क्योंकि जो बाहरी लोग है, मतलब, मैं बाहरी लोग, मतलब, public नहीं बोल रहा हूँ, मतलब, जो बाहर के जो strong politician है, वो क्या करती है, उसमें, मतलब, interfere करती है, इसकी वज़ा से investigation खराब हो जाती है, ठीक है, a trial court will actually benefit from outsider scrutiny, actual में क्या होगा, अगर कोई बाहर का बंदा, scrutiny मैंने आपको बता दिया, शान बीन करना, अगर, मतलब, बाहर के बंदे को भी chart sheet के बारे में बता चलेगा, तो वो भी अपने शान बीन करेगा, तो इससे court को भी benefit होगा, क्योंकि आपको पता ही, आजकल लोग social media पे कितना active होते हैं, हर detail निकाल देत हो, उनका opinion भी लिख सकते हो, Central Bureau of Investigation के director है, उसके बाद, इन lost chance, मतलब, खोया हुआ chance, the Supreme Court order is wake-up call to all investigation agencies, including the Central Bureau of Investigation, which has often been assailed by courts for delays in filing a charge sheet, और for the poor quality of investigation, तो ये जो Supreme Court ने judgment दी है, वो एक wake-up call है, कि इनके लिए, जो Central Bureau of Investigation है, जो और भी investigation है, जो क्या करती है, which is assailed by courts, assailed का meaning आप ल मतलब होता है, मतलब डांटना, अटैक करना, तो मतलब, बिशी असे, जो की डांटी जाती है, court के दवारा, क्यों, क्योंकि वो delay करती है, charge sheet fight करने में, या फिर उनकी जो investigation की quality है, वो poor होती है, ठीक है, court scrutiny is a good feature in India's criminal justice system that reasonably ensure that false prosecution of an innocent individual is not only an aberration and not a rule, तो जो court की scrutiny होती है, मतलब, ज justice system, जो कि क्या ensure करता है, कि कोई innocent बंदे को, मतलब, that false, मतलब, किसी innocent बंदे पर जो false aerop लगा है, वो एक aberration है, aberration का मतलब क्या होता है, not acceptable, मतलब, उसको, किसी innocent बंदे को, वो सजा नहीं होने देता है, जो court है, ठीक है, तो ये अच्छा, मतलब, feature है, जो court अपनी तरफ से ज सजा नहीं देगा, ठीक है, वो पूरी जांज करके, पुलीस की चार्शीट के बेस पर सजा नहीं देगा, ठीक है, उसके बाद trial चलेगा, उसके बाद सजा देता है, तो ये जो court बनेया, एक अच्छा feature है, Indian Constitution का, a chance for well-meaning members of the public to study a charge sheet, at least in important cases, before a trial begins, will only show that prospect of loosely framed charge sheet will be fewer in number, तो य एक chance था public के पास कि वो charge sheet को study करे, मतलब at least in important cases, at least in un cases में जो बहुत ज्यादा important होते हैं public के लिए, before the trial begins, मतलब trial शुरू होने से पहले court का, trial क्या होता है, मतलब case शुरू होने से पहले, will only ensure, क्या ensure करता है ये चीज, मतलब the prospect of, prospect मतलब hope of, loosely framed charge sheet will be fewer in number, मतलब जो loosely framed charge sheet, कमजो हो जाती number में, क्योंकि public खुद charge sheet को पढ़ती, उसमें loophole डोनती, तो जो charge sheet, weak charge sheet है, जिनमें कुछ खुटाला हुआ है, वो कम हो जाती, एक एक line मैंने आपको Hindi में explain की है, ठीक है, तो please यार, channel को subscribe कर देना, bell icon, please पका दवा देना, और comment, comment मेरे को चाहिए, ठीक है, comment, जो भी inbox में लिकर देना, ठीक है, ओके, जाहिद,